नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Realme 12 5G। दोस्तों, अगर आपने इस फोन को परचेस किया है या अगर आप इसे परचेस करने वाले हो तो जैसे ही आप अपने फोन में सेटअप कंप्लीट करोगे उसके तुरंत बाद आपको चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। इन सभी सेटिंग्स को चेंज करना काफी जरूरी है आपके फोन के सेफ्टी, सिक्योरिटी, प्राइवेसी और प्रोडक्टिविटी के लिए। तो अगर आप अपने फोन को बेहतर तरीके से यूज करना चाहते हो तो आपको चेंज करनी है ये सभी 20 सेटिंग्स। तो आइए दोस्तों, चेंज करते हैं इन सभी 20 सेटिंग्स को वन बाय वन। इस फोन में आपको मिलता है डबल टैप टू लॉक और डबल टैप टू ऑन का फीचर। अगर आप भी अपने फोन में इस फीचर को ऑन करना चाहते हो तो आपको अपने फोन के होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है। फिर यहाँ पे आपको मिलेगा मोर का ऑप्शन, उस पर टैप कीजिए। यहाँ पे है डबल टैप टू लॉक, आपको इसे ऑन करना है। इसके अलावा आपको नीचे आना है, यहाँ पे होगा और एक option double tap to wake और टर्न ऑफ स्क्रीन, आपको इसे भी ऑन करना है। आप अपने फोन में बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए व्हाट्सएप के डिलीट किए गए मैसेज को काफी आसानी से रीड कर सकते हो। तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, मोर सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन हिस्ट्री को ओपन करके आपको इस टॉगल को ऑन करना है। इसके बाद अगर आप देखोगे तो व्हाट्सएप में इस कॉन्टैक्ट ने इन मैसेज को डिलीट किया है, लेकिन मुझे नहीं पता ये मैसेज क्या थे। तो अगर आपको भी ऐसे डिलीट किए गए मैसेज को रीड करना हुआ तो आपको जाना होगा सेम सेटिंग्स में और यहाँ पे आपको मिलेगा लास्ट 24 आवर का ऑप्शन, ये रहा। उसके नीचे होगा व्हाट्सएप और व्हाट्सएप के सामने होगा एरो का बटन, आपको उस पर टैप करना है और यहाँ पे होंगे वो सभी मैसेज जो डिलीट किए गए थे, आप उन्हें टाइम के साथ इस तरीके से रीड कर पाओगे। इस फोन में आप YouTube को बैकग्राउंड में प्ले कर सकते हो, मतलब कि अगर आप अपने YouTube app को क्लोज करोगे, अपने फोन को लॉक करोगे, डिस्प्ले ऑफ करोगे, फिर भी आपके फोन में YouTube app play होता रहेगा बैकग्राउंड में। तो इसके लिए आपको ओपन करना है इस ऐप को जिसका नाम है इंटरनेट। ये ऐप आपके फोन में पहले से होगा, आपको इसे ओपन करना है। एग्री एंड कंटिन्यू कीजिए, इसे कीजिए don't allow. फिर आपको करना है मेनू पे टैप और यहाँ पे होगा सेटिंग्स, इसे ओपन कीजिए और फिर आपको इस ऑप्शन को ऑन करना है फ्लोटिंग टूलबार, इसे ऑन कीजिए। इसके बाद बैक आइए और यहाँ पे होगा डॉट्स का आइकन, आपको इस पे टैप करना है। यूट्यूब पे आपको टैप करना है। फिर आपको किसी भी वीडियो को प्ले करना है, बॉक्स में टिक कीजिए, कंटिन्यू कीजिए। प्ले करने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे एक फ्लोटिंग बटन, आप देख पा रहे हो ये है फ्लोटिंग टूलबार, आप इसे अलग अलग प्लेस पे प्लेस कर पाओगे। फिर यहाँ पे आपको मिलेगा हेडफोन का आइकन, आपको इस पर टैप करना है और इसे क्लोज करना है। अब आप देख सकते हो मैंने अपने फोन में यूट्यूब ऐप को क्लोज कर दिया है, अपने फोन को लॉक कर दिया है, डिस्प्ले को ऑफ कर दिया, लेकिन फिर भी मेरे फोन में यूट्यूब प्ले हो रहा है बैकग्राउंड में। बैकग्राउंड प्ले को क्लोज करने के लिए आपको इस हेडफोन के आइकन पे फिर से टैप करना है। अब ये बैकग्राउंड में प्ले नहीं होगा।
आपने गौर किया होगा, अगर आप किसी भी ऐप को इंस्टॉल करोगे तो आपको उसके बाद मिलेगा स्कैनिंग का एक पेज और वहां पे आपको ऐड भी शो होंगी। जैसे कि अगर मैं इसे करूंगा इंस्टॉल तो इंस्टॉल होने के बाद इस तरीके से स्कैनिंग का पेज शो करेगा और यहाँ पे आपको ऐड भी शो होती है अलग अलग ऐप्स के लिए, आप देख सकते हो। तो अगर आप चाहते हो इस तरीके से आपको स्कैनिंग का पेज शो ना करें और ऐसी ऐड शो ना करें तो आप इन्हें डिसेबल कर सकते हो। आपको यहाँ पे डॉट्स के आइकन पे टैप करना है, सेटिंग्स पे टैप कीजिए और यहाँ पे इस टॉगल को ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप किसी भी ऐप को इंस्टॉल करोगे आपको अब स्कैनिंग का पेज शो नहीं करेगा। आप देख सकते हो मैंने इस ऐप को इंस्टॉल कर दिया है, लेकिन अब यहाँ पे कोई भी पेज शो नहीं कर रहा है। इस तरीके से अगर आपने अपने फोन में फेस अनलॉक को इनेबल किया होगा तो आपने गौर किया होगा, जब भी आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करते हो तो आपका फोन अनलॉक तो हो जाता है, लॉक भी खुल जाता है, लेकिन आपको एंड में करना होता है स्वाइप अप, तभी आप अपने फोन को यूज कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहो तो आप अपने फोन में डायरेक्ट फेस अनलॉक को इनेबल कर सकते हो, आपको एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, डिवाइस अनलॉक में, फेस एंड फिंगरप्रिंट अनलॉक में, फेस पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा enter home screen after unlocking, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद अगर मैं अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करूंगा तो मुझे एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा, मेरा फोन हो जाएगा डायरेक्ट अनलॉक। इस तरीके से आप देख सकते हो बिना स्वाइप अप किए। मान लीजिए आपने अपने फोन को लॉक किया है और ऐसे में कोई आकर आपके फोन में जो कंट्रोल सेंटर है उसे एक्सेस करना चाहेगा तो काफी इजीली एक्सेस कर सकता है। इतना ही नहीं, अगर वो चाहे तो किसी भी टॉगल को ऑन ऑफ कर सकता है बड़ी आसानी से, आप देख सकते हो। तो अगर आप चाहते हो आपका फोन जब लॉक होता है तब कोई भी इसे एक्सेस ना कर सके तो आप इसे लॉक स्क्रीन पे ब्लॉक कर सकते हो। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, लॉक स्क्रीन पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा swipe down on lock screen, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर आपका फोन लॉक होता है, अगर ऐसे में कोई आकर आपके फोन में जो कंट्रोल सेंटर है उसे एक्सेस करना चाहेगा तो एक्सेस नहीं कर पाएगा। आप देख सकते हो जब आप अपने फोन को अनलॉक करोगे तभी आप इसे एक्सेस कर पाओगे इस तरीके से। इस फोन में पावर मेनू को एक्सेस करने का तरीका थोड़ा अलग है। आपको पावर बटन और वॉल्यूम अप दोनों को एक साथ प्रेस करना होता है और आपको मिलता है ये पावर मेनू, जहां से आप अपने फोन को रिस्टार्ट या फिर स्विच ऑफ कर सकते हो। लेकिन अगर आप चाहो तो केवल पावर की पे लॉन्ग प्रेस करके इसे एक्सेस कर सकते हो, आपको दो बटन पे प्रेस नहीं करना पड़ेगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, पावर बटन में, press and hold the power button पे टैप कीजिए और आपको सेट करना है पावर मेनू पे। इसके बाद आप केवल पावर की पे लॉन्ग प्रेस करके जो पावर मेनू है उसे एक्सेस कर सकते हो। अब आपको दो बटन पे प्रेस नहीं करना पड़ेगा। क्या आपको पता है अगर आप अपने फोन को लॉक करके रखोगे फिर भी अगर कोई चाहेगा तो आपके फोन को काफी इजीली स्विच ऑफ कर सकता है। जैसे कि आप देख पा रहे हो मैंने अपने फोन को लॉक किया है, लेकिन अगर कोई आकर मेरे फोन को करना चाहेगा स्विच ऑफ तो काफी इजीली कर पाएगा स्विच ऑफ, और वो भी बिना किसी पासवर्ड के।
तो अगर आप चाहते हो जब आपका फोन लॉक होता है तो बिना पासवर्ड के उसे कोई भी स्विच ऑफ ना कर सके, तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, मोर सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, और यहाँ पे होगा require password to power off. आपको इसे ओपन करके इस टॉगल को ऑन करना है। अपने पासवर्ड को कंफर्म कीजिए। इसके बाद अगर मैं अपने फोन को लॉक करूंगा और कोई आकर मेरे फोन को स्विच ऑफ करना चाहेगा तो स्विच ऑफ नहीं कर पाएगा। उसे एंटर करना होगा मेरे पासवर्ड को या फिर स्कैन करना होगा मेरे फिंगरप्रिंट या फेस को, तभी मेरे फोन को स्विच ऑफ कर पाएगा। आप जब भी किसी भी वेबसाइट या ऐप में लॉगिन करने के लिए पासवर्ड को एंटर करोगे तो आपने गौर किया होगा पासवर्ड के लेटर कुछ मोमेंट के लिए शो करते हैं इस तरीके से। तो अगर बगल में कोई बैठा होगा तो जान पाएगा कि आपका पासवर्ड क्या है। तो अगर आप चाहते हो इस तरीके से पासवर्ड के लेटर शो ना करे तो आप इन्हें हाइड कर सकते हो हमेशा के लिए। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में, प्राइवेसी में, और यहाँ पे होगा शो पासवर्ड, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर आप पासवर्ड को एंटर करोगे तो आपको पासवर्ड के लेटर शो नहीं करेंगे। अब आपको यहाँ पे शो करेंगे केवल डॉट्स एंड डॉट्स इस तरीके से। आपके फोन में कितनी रैम अवेलेबल है और कितनी रैम यूज हो रही है अगर आपको चेक करना हुआ तो आपको इनेबल करना है एक शॉर्टकट को। तो आपको ओपन करना है रिसेंट ऐप्स को और यहाँ पे होगा क्लोज ऑल का बटन, आपको इस पे लॉन्ग टैप करना है और यहाँ पे सबसे ऊपर होगा डिस्प्ले रैम इंफॉर्मेशन, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद जब भी आप अपने रिसेंट ऐप्स को ओपन करोगे आपको यहाँ पे क्लोज ऑल के नीचे मिलेगी रैम इंफॉर्मेशन। तो ये है अवेलेबल रैम और ये है टोटल रैम, और आपने कितनी जीबी वर्चुअल मेमोरी को एक्सपांड किया है आप उसे भी यहाँ पे चेक कर पाओगे। जब भी आप अपने होम पेज पे करोगे स्वाइप डाउन तो आपको मिलेगा ये ग्लोबल सर्च का ऑप्शन। लेकिन मैं चाहता हूँ जब भी मैं अपने होम पेज पे स्वाइप डाउन करूँ तो मुझे ये कंट्रोल सेंटर शो करे, तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। आपको ग्लोबल सर्च का ऑप्शन शो नहीं करेगा। तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, मोर पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा स्वाइप डाउन, आपको इस पे टैप करना है और सेट करना है नोटिफिकेशन ड्रॉअर पे। इसके बाद अगर मैं होम पेज पे करूंगा स्वाइप डाउन तो मुझे मिलेगा ये कंट्रोल सेंटर। अब आपको ग्लोबल सर्च का ऑप्शन शो नहीं करेगा, आप देख सकते हो। अगर आप चाहते हो जब भी आपके फोन में कोई भी नई नोटिफिकेशन आए तो आपके फोन में डिस्प्ले ऑन हो जाए तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, लॉक स्क्रीन पे टैप कीजिए और यहाँ पे है वेक स्क्रीन, आपको इसे ऑन करना है। तो मान लीजिए आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ है और ऐसे में अगर आपके फोन में कोई भी नई नोटिफिकेशन आएगी तो आपके फोन में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा, आप देख सकते हो। मान लीजिए आपका फोन लॉक है, डिस्प्ले ऑफ है और ऐसे में अगर आपको जल्दी से अपने फोन में कैमरा या टॉर्च को लॉन्च करना हुआ तो कैसे करोगे, तो उसके लिए आपको इनेबल करने हैं दो शॉर्टकट्स। आपको जाना है सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, जेस्चर एंड मोशन में, स्क्रीन ऑफ जेस्चर में, और यहाँ पे है draw N O, draw A V, दोनों को आपको ऑन करना है और आपको करना है गोट it.
तो मान लीजिए आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ है, अगर आपको जल्दी से कैमरा को लॉन्च करना है तो आपको ड्रॉ करना है ओ, आपके फोन में ओपन होगा कैमरा। अगर आपको अपने फोन में टॉर्च को लॉन्च करना है तो आपको ड्रॉ करना है वी, आपके फोन में लॉन्च होगा टॉर्च। अगर आपको इसे ऑफ करना है तो फिर से वी को ड्रॉ कीजिए, आपके फोन में टॉर्च ऑफ हो जाएगा। इस फोन में आपको मिलता है डायनामिक बटन का शानदार फीचर, मतलब कि आप अपने पावर की को अलग अलग फंक्शन के लिए असाइन कर पाओगे, डबल टैप और डबल प्रेस के लिए। तो मैंने क्या किया है, डबल टैप के लिए सेट किया है वाइब्रेट मोड को। तो आप देख सकते हो मेरे फोन में रिंगर मोड ऑन है, लेकिन अगर मैं पावर की पे डबल टैप करूंगा तो मेरे फोन में वाइब्रेट मोड ऑन हो जाएगा। इस तरीके से आप देख सकते हो अब यहाँ पे हो चुका है वाइब्रेट मोड। फिर से अगर मैं डबल टैप करूंगा तो पहले जो मोड था वही मोड एक्टिवेट हो जाएगा। इस तरीके से आप देख सकते हो। और डबल प्रेस के लिए मैंने सेट किया है गूगल लेंस को। तो मुझे अगर कोई भी टेक्स्ट को स्कैन करना है, ट्रांसलेट करना है, तो मुझे जल्दी से करना है डबल प्रेस पावर की पे, मेरे फोन में ओपन होगा गूगल लेंस। फिर मुझे स्कैन करना है और यहाँ से मैं किसी भी टेक्स्ट को ट्रांसलेट कर सकता हूँ बड़ी आसानी से। तो इन दोनों एक्शंस को ऑन करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फीचर्स में, डायनामिक बटन्स में आपको इस टॉगल को ऑन करना है और यहाँ पे डबल टैप, इस पर टैप कीजिए। मैंने डबल टैप के लिए सेट किया है चेंज साउंड मोड, इस पर टैप कीजिए, आपको सेट करना है वाइब्रेट पे, कंफर्म कीजिए, बैक आइए और यहाँ पे है डबल प्रेस, टैप कीजिए और आपको यहाँ पे ओपन कैमरा पे टैप करके सेट करना है गूगल लेंस पे, कंफर्म कीजिए। हालांकि आप अपने हिसाब से कोई भी फंक्शन असाइन कर सकते हो डबल टैप और डबल प्रेस के लिए। इस फोन में आपको मिलता है स्मार्ट साइडबार का शानदार फीचर। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फीचर्स में और यहाँ पे है स्मार्ट साइडबार, इसे ओपन करके आपको इस टॉगल को ऑन करना है। फिर नीचे आकर आपको जो फाइल डॉक है उसे भी ओपन करके इस टॉगल को ऑन करना है। तो इसके बाद अगर आप गौर करोगे तो यहाँ पे आपको शो करेगा एक बार, ये है लाइन, आपको इस पे करना है स्वाइप और ये है स्मार्ट साइडबार। तो यहाँ पे शो होते हैं कई सारे यूजफुल फंक्शंस। अगर आपको इन्हें एडिट करना है तो एडिट पे टैप कीजिए। अगर आपको इनमें से किसी को भी रिमूव करना है तो माइनस के साइन पे टैप कीजिए। ऐड करने के लिए प्लस के साइन पे टैप कीजिए। यहाँ से इस तरीके से डन कीजिए। तो यहाँ पे है screenshot, screen recording, screen translate. इसके अलावा कई सारे ऐप्स को आप ओपन कर पाओगे और किसी भी ऐप पे अगर आप टैप करोगे तो ओपन होता है इस तरीके से फ्लोटिंग विंडो में। आप इसकी साइज भी चेंज कर सकते हो और आप इसे जहां पे चाहे वहां पे प्लेस कर पाओगे इस लाइन पे ट्रैक करके। आप इसे मिनिमाइज भी कर सकते हो कॉर्नर में ट्रैक करके इस तरीके से। फिर आप इसे जब चाहे तब इसे ओपन कर सकते हो। क्लोज करने के लिए क्लोज पे टैप कीजिए। इसके अलावा साइड बार में आपको मिलेगा फाइल डॉक का शानदार फीचर, ऊपर में आप देख सकते हो। तो आपको इसे इनेबल करने के लिए इस पे टैप करना है, इसे अनटिक कीजिए और कीजिए गेट स्टार्टेड। तो हमने यहाँ पे फाइल डॉक को इनेबल कर दिया है। अब इसका फायदा क्या है, तो आप यहाँ पे अपने किसी भी कंटेंट को सेव करके रख सकते हो ताकि आप उसे जब चाहे तब फिर किसी भी ऐप में शेयर या पेस्ट कर सको। जैसे कि मान लीजिए मुझे इस टेक्स्ट को कॉपी करके सेव करना है फाइल डॉक में, तो मैं इस पे करूंगा लॉन्ग टैप और इसे करूंगा सिलेक्ट। फिर आपको इसे ड्रैग करना है, लॉन्ग टैप करिए, ड्रैग कीजिए और आप इसे रिलीज कीजिए फाइल डॉक में। अब यह टेक्स्ट हो जाएगा सेव फाइल डॉक में।
सेम तरीके से अगर आपको एक या मल्टीपल फोटो को प्लेस करना है फाइल डॉक में तो आपको उन फोटो को करना है इस तरीके से सिलेक्ट। तो चार फोटो मैंने की सिलेक्ट, आपको लॉन्ग टैप करना है और ड्रैग करना है फाइल डॉक में। तो जो भी कंटेंट आपने सेव किया फाइल डॉक में आपको इस तरीके से शो करेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे है फोटोज और ये है टेक्स्ट। अब मान लीजिए मुझे इनमें से किसी एक फोटो को जीमेल में अटैच करना है तो मैं इस पर लॉन्ग टैप करूंगा, ड्रैग करूंगा, जीमेल को ओपन करूंगा, कंपोज करूंगा और इसे करूंगा अटैच यहाँ पे। तो इस तरीके से आप अपने कंटेंट को शेयर कर पाओगे, अटैच कर पाओगे अलग अलग ऐप में। अब मान लीजिए मुझे किसी नोट को क्रिएट करना है और मैं चाहता हूँ जो फोटो मैंने सेव की है फाइल डॉक में वो यहाँ पे अटैच करना, तो मैं इसे क्रिएट करूंगा और यहाँ पे जो फोटो है उन्हें करूंगा सिलेक्ट। तो लॉन्ग टैप करके उन्हें सिलेक्ट कीजिए। मैं दो फोटो को करूंगा सिलेक्ट, जो टेक्स्ट है उसे भी करूंगा सिलेक्ट। फिर आपको लॉन्ग टैप करके ड्रैग करना है यहाँ पे, तो फोटो और जो टेक्स्ट है अटैच हो जाएगा इस तरीके से आप देख सकते हो। फाइल डॉक में अगर आप किसी भी कंटेंट पे टैप करके ओपन करोगे तो ओपन होगा फ्लोटिंग विंडो में, फिर चाहे कोई भी फोटो हो, वीडियो हो या फिर कोई भी टेक्स्ट हो। कई सारे ऐप्स ऐसे होते हैं जो मल्टी विंडो सपोर्ट नहीं करते, मतलब कि आप उन्हें स्प्लिट विंडो में ओपन नहीं कर सकते। अगर बात करेंगे इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, फोन पे, सेटिंग्स या क्लोक ऐप की, तो आप देखोगे यहाँ पे मल्टी विंडो के लिए कोई भी ऑप्शन शो नहीं कर रहा है। जैसा ऑप्शन यहाँ पे शो कर रहा है इस तरीके से यहाँ पे आप देख पा रहे हो स्प्लिट विंडो, ये ऑप्शन आपको बाकी ऐप्स में शो नहीं करेंगे। तो अगर आप चाहते हो जो ऐप्स मल्टी विंडो सपोर्ट नहीं करता वो भी ऐप्स मल्टी विंडो सपोर्ट करे तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। आपको जाना है सेटिंग्स में, अबाउट डिवाइस में, वर्जन पे आपको टैप करना है और यहाँ पे होगा वर्जन नंबर, आपको इस पे लगातार सेवन टाइम्स टैप करना है, one two three four five six seven. आपको अपने पिन को कंफर्म करना है, बैक जाना है, आपको ओपन करना है एडिशनल सेटिंग्स को और यहाँ पे आपको मिलेगा नया ऑप्शन जो है डेवलपर ऑप्शंस, आपको इसे ओपन करना है और यहाँ पे नीचे आइए, सबसे नीचे आइए, यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन जिसे आपको ऑन करना है। तो सबसे पहले ऑन कीजिए force activities to be resizable, enable non resizable in multi window और इनमें आपको ऑन करना है इनेबल फ्रीफॉर्म विंडोज, इसे ऑन कीजिए। आपको करना है रिबूट नाउ, आपका फोन होगा रिस्टार्ट। तो फोन स्टार्ट हो चुका है। तो अगर आप देखोगे अब यहाँ पे आपको स्नैपचैट सेटिंग्स या इंस्टाग्राम फोन पे के लिए आपको शो करेगा नया ऑप्शन जो है स्प्लिट विंडो का। तो आप इन ऐप्स को अब मल्टी विंडो में यूज कर पाओगे इस तरीके से, मतलब कि अब आप दो ऐप्स को एक साथ यूज कर पाओगे। यहाँ पे मैं यूज करना चाहूंगा इंस्टाग्राम और क्लोक ऐप को, दोनों ऐप्स को अब मैं यूज कर पा रहा हूँ मल्टी विंडो में। इसके अलावा आप इनकी साइज भी चेंज कर सकते हो इस तरीके से, और आप इस पर टैप करके इन्हें ऊपर नीचे कर सकते हो स्वैप पे टैप करके इस तरीके से आप देख सकते हो। अगर आपको इसे क्लोज करना है तो इसे कीजिए स्वाइप डाउन। कई सारे ऐप्स ऐसे होते हैं जो डार्क मोड सपोर्ट नहीं करते, मतलब कि अगर आप अपने फोन में डार्क मोड को ऑन करोगे फिर भी जो ऐप्स होंगे डार्क मोड शो नहीं करेंगे, जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजोन। आप देख पा रहे हो फ्लिपकार्ट अभी भी शो करेगा मुझे लाइट मोड में ही, और जो अमेजोन है वो भी मुझे शो करेगा लाइट मोड में ही।
तो अगर आप चाहते हो जो ऐप्स डार्क मोड सपोर्ट नहीं करते वो भी ऐप्स डार्क मोड सपोर्ट करे तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। आपको ओपन करना है डेवलपर ऑप्शंस के सेम पेज को और यहाँ पे आपको आना है नीचे, यहाँ पे होगा एक ऑप्शन जिसका नाम है ओवर राइट फोर्स डार्क। तो ये रहा ओवर राइट फोर्स डार्क, इसे ऑन कीजिए। इसके बाद जो भी ऐप्स आपने ओपन किए थे जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजोन, आपको उन्हें करना है रिस्टार्ट। तो फिर से अगर आप उन्हें ओपन करोगे तो ये जो ऐप्स होंगे आपको शो करेंगे डार्क मोड में। फ्लिपकार्ट मुझे शो कर रहा है डार्क मोड में। सेम तरीके से जो अमेजोन है मुझे अभी शो करेगा डार्क मोड में। कीबोर्ड में अगर आपने गौर किया होगा तो कीबोर्ड में टाइपिंग करते हुए यहाँ पे अगर आपको बैक जाना हुआ तो अगर आप बैक करोगे कीबोर्ड में तो बैक काम नहीं करेगा। आप देख सकते हो आपको कीबोर्ड के ऊपर में स्वाइप करना होता है बैक जाने के लिए, तभी बैक जेस्चर काम करेगा। तो अगर आप चाहते हो कीबोर्ड पे स्वाइप करने पे भी बैक काम करे तो आप ऐसा भी इनेबल कर पाओगे। आपको बैक जाने के लिए ऊपर में स्वाइप नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा यहाँ पे नीचे जो अनवांटेड एम्प्टी स्पेस है आप उसे भी रिमूव कर सकते हो, कीबोर्ड को नीचे शिफ्ट कर सकते हो। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, एडिशनल सेटिंग्स में, और यहाँ पे है कीबोर्ड और ये है मिसटच प्रिवेंशन, आपको इसे ऑफ करना है। और यहाँ पे है कीबोर्ड लोकेशन, आपको इस पे टैप करके सेट करना है स्टैंडर्ड पे। तो अब आप देखोगे अगर आपको अब कीबोर्ड में बैक जाना होगा तो अब आपको कीबोर्ड पे ही करना है स्वाइप। अब यहाँ पे कीबोर्ड में बैक काम करेगा, आप देख सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे जो नीचे स्पेस थी उसे भी हमने रिमूव कर दिया है। आप इस फोन में डेली डेटा यूसेज ट्रैकर को इनेबल कर सकते हो, मतलब कि आपने आज अपने फोन में कितना डेटा यूज किया है आप उसे चेक कर पाओगे रियल टाइम में। तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में और यहाँ पे सर्च करना है डेटा यूसेज। तो यहाँ पे होगा डेटा यूसेज, आपको इस पे टैप करना है। डेटा यूसेज लिमिट पे टैप कीजिए, डेली डेटा पे टैप कीजिए, आपको इस टॉगल को ऑन करना है। मान लीजिए आपकी डेली लिमिट है टू जी बी, तो आपको यहाँ पे सेट करना है उस हिसाब से टू और यहाँ पे जीबी, डन कीजिए। इसके अलावा आपको फिर से जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, मोर सेटिंग्स में, और यहाँ पे है डिस्प्ले डेटा यूसेज, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद अगर आप कंट्रोल सेंटर को ओपन करोगे तो यहाँ पे आपको शो होगा डेटा यूसेज, आज आपने कितना डेटा यूज किया है और कितना बाकी है आप यहाँ पे चेक कर पाओगे रियल टाइम में। इसके अलावा अगर आपको यहाँ पे नेटवर्क स्पीड को इनेबल करना है तो आपको जाना है बैक और यहाँ पे है स्टेटस बार, इसे ओपन कीजिए और यहाँ पे है रियल टाइम नेटवर्क स्पीड, इसे ऑन कीजिए। अब आपको यहाँ पे शो करेगा रियल टाइम नेटवर्क स्पीड। दोस्तों तो ये थी वो ट्वेंटी सेटिंग्स जिन्हें आपको चेंज करना था आपके Realme 12 5G में। इसके बाद आप काफी अच्छे से अपने फोन को यूज कर पाओगे। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।